हेलो दोस्तों, cook with shilpa में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे श्री गणेश चतुर्थी स्पेशल महाराष्ट्र के मराठवाड़ा में बनने वाली पूरी थाली, जो बनती है हर घर में श्री गणेश चतुर्थी के दिन। ना ही चपाती बनाई जाती है, ना ही रोटी, ना ही पोली, तो उस दिन सिर्फ यही बनता है, हर घर में बनता है। भगवान के लिए प्रसाद के रूप में भी यही होता है और सबको खाने के लिए भी यही होता है। आप भी इसे बनाकर ट्राई कीजिए, आपको भी बहुत पसंद आएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे मोदक।
उसके लिए कढ़ाई में हमने एक चम्मच घी डाला है और एक कटोरी नारियल डाला है। इसे हमें भूनना है अच्छे से। तीन से चार मिनट का टाइम इसे भूनने के लिए लग जाएगा। फिर उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधी कटोरी गुड़। गुड़ हमने यहाँ पर डाल दिया है। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये मिक्स हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे इलायची फ्लेवर के लिए और फिर से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें इसे तब तक मिक्स करना है जब तक ये हल्का सा गाढ़ा ना बन जाए। और इसे चार से पाँच मिनट तक मिक्स करने के बाद ये देखिए इसका टेक्सचर बिल्कुल गाढ़ा हो गया है। अब हमें गैस बंद करना है और इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। तब तक हम बनाएंगे उकड़। उकड़ बनाने के लिए एक कटोरी पानी, थोड़ा सा नमक, आधा चम्मच घी। इसे हमें उबाल आने तक वेट करना है। ढककर रखेंगे और जैसे ही उबलना शुरू हो जाएगा फिर हम इसमें डालेंगे एक कटोरी चावल का आटा और फिर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के लिए आप यहाँ पर चाहे तो बेलन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर चाहे तो आप इस तरह से चम्मच से भी कर सकते हैं। ये आसानी से हो जाता है। ये देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है यहाँ पर। अब हम गैस बंद करेंगे और फिर इसे ढककर 10 मिनट के लिए रखेंगे। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर बदल गया है। अब हम इसे फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे और एक बड़ी थाली में इसे निकाल लेंगे और एक कटोरी की मदद से हमें इसे मैश करना है। ये बहुत ज़्यादा गर्म है इसलिए हम कटोरी से इसे मैश करेंगे और फिर थोड़ा सा ठंडा होने के बाद हाथ से हम इसे मैश करते हुए एक सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करेंगे। डो बनाने के लिए आप चाहे तो हाथ में घी लगा सकते हैं और अगर चाहे तो पानी का भी यूज़ कर सकते हैं, जो डो बनाने में आसानी होगी। तो या पानी या फिर घी का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए डो बनाइए ताकि ये बहुत सॉफ्ट बनेगा और मोदक जो है वो बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। तो यहाँ पर डो बिल्कुल तैयार है। इसे थोड़ी देर के लिए साइड में रखेंगे और यहाँ पर मैंने जो दाल चावल लिया है धोकर, उसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे दाल में और चावल में डालेंगे नमक। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर तीन से चार सीटियाँ आने तक हम इसे कुकर में पकाएंगे।
कुकर हमने गैस पर रख दिया है। अब हम बनाएंगे मोदक। तो मोदक बनाने के लिए जो डो हमने बना कर लिया है उसमें से हम थोड़ा सा आटा लेंगे, इस तरह से गोल बनाएंगे और हा-, दोनों हाथ की मदद से थोड़ा सा इसे बड़ा करेंगे। दोनों साइड पर सूखा आटा लगाएंगे और जिस तरह से हम पूरी बेलते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें इसे बेलना है। ये देखिए पूरी बेल कर बिल्कुल तैयार है। अब लेंगे इसे हाथ पर इस तरह से और जो नारियल और गुड़ का मिक्सचर हमने बनाया है वो हम सेंटर में रखेंगे और फिर इसके प्लेट्स बनाएंगे बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए वीडियो में मैं आपको जिस तरह से दिखा रही हूँ बिल्कुल उसी तरह से आपको इस प्लेट्स बनानी है। ना ही बहुत ज़्यादा गैप रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा करीब करीब बनानी है, बिल्कुल इस तरह से, जिससे कि मोदक का शेप आएगा और बिल्कुल परफेक्ट मोदक बनकर तैयार हो जाएंगे। ये देखिए सारे प्लेट्स हमने बना लिए हैं। अब हमें इसे दोनों हाथ की मदद से इसे गोल गोल घुमाते हुए इसे बंद करना है इस तरह से। ये देखिए थोड़ा सा धीरे धीरे कीजिए, इसे थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन ये बिल्कुल मोदक के शेप में आ जाएगा। यहाँ पर देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट मोदक बनकर तैयार है। इसी तरह से आपको सारे मोदक बनाकर लेने हैं। अब हम ये मोदक जो है इसे भाप देंगे। तो उसके लिए यहाँ पर हमने एक बड़ा सा पतीला लिया है जिसमें पानी डालकर गर्म करने के लिए मैंने ऑलरेडी रखा था। उसके ऊपर एक जाली रखी है, उसमें सॉफ्ट कॉटन रखा है और उसमें मोदक रखे हैं। पंद्रह मिनट तक इसे पकाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बिल्कुल परफेक्टली बनकर तैयार है। शेप भी बिल्कुल परफेक्ट आया है और ये कॉटन को बिल्कुल नहीं चिपके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितने परफेक्ट मोदक बनकर तैयार है। इसी तरह से आपको बनाना है। अगर आप कॉटन का यूज़ करेंगे तो इसके ऊपर ना ही पानी गिरेगा भाप का और ना ही ये गीले गीले बनेंगे, बल्कि ये बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो जाएंगे बिल्कुल इसी तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं श्री गणेश चतुर्थी स्पेशल बाप्पांसाठी बनवलेले उकडीचे जे मोदक आहेत ते बनवून तयार आहेत। तुम्ही नक्की ट्राय करा, तुम्हाला नक्की आवडतील। तो चलिए अब हम बनाएंगे उंद्रवला। तो उसके लिए यहाँ पर दो कटोरी आटा लिया है, उसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और एक कटोरी पानी डालकर हमें इसका सख्त डो बनाकर तैयार करना है। पानी जो है थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें डालेंगे और इसका डो बनाकर तैयार करेंगे। उंद्रवला बनाने के लिए जो डो बनता है वो बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनता, वो सख्त होता है। इसलिए दो कटोरी आटे के लिए एक कटोरी पानी बिल्कुल परफेक्ट है। ये अभी बहुत ज़्यादा सख्त है, लेकिन जैसे ही हम इसे पंद्रह मिनट के लिए ढककर रखेंगे साइड में, ये सॉफ्ट हो जाएगा। तब तक हम बनाएंगे दाल फ्राई। तो उसके लिए जो दाल यहाँ पर हमने ली है उसे हमें मैश करना है अच्छे से और ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें पानी डालेंगे। ये देखिए दाल मैश हो गई है अच्छे से, पानी भी हमने इसमें डाल दिया है। अब हम कढ़ाई में डालेंगे तेल, एक छोटा चम्मच राई, एक छोटा चम्मच जीरा।
दस से बारह करी पत्ता, साथ ही डालेंगे पाँच से छः हरी मिर्च जिसे हमने इस तरह से कट करके लिया है। मैं यहाँ पर दाल जो है थोड़ी तीखी बना रही हूँ, अगर आपको तीखी दाल पसंद नहीं है तो आप मिर्च कम डाल सकते हैं। साथ ही डाला है हरा धनिया और डालेंगे दाल जो मैश करके हमने रखी थी। अब डालेंगे थोड़ा सा हींग और स्वाद अनुसार नमक। सारी चीज़ें हमने इसमें डाल दी है। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है और पाँच मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर हमें इसे पका लेना है। दाल जो है बनकर तैयार है। अब जो डो हमने उंद्रवळ बनाने के लिए रखा था उसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट बना है ये। अब हमें इसमें से थोड़ा सा आटा लेना है और जैसे धागा होता है ना, उसी तरह से हमें इसे दोनों हाथ की मदद से पोली पाट पे रखकर इस तरह से हाथों को घुमाते हुए एक लंबी डोरी की तरह यानी धागे की तरह तैयार करना है। ये देखिए इतना पतला होना चाहिए, बहुत ज़्यादा जाड़ा भी बिल्कुल नहीं बनाना है। और फिर उसके बाद हमें इसके इस तरह से टुकड़े करने हैं। ये जो है इसे उंद्रवळ कहा जाता है। बिल्कुल परफेक्ट। आप चाहे तो और ज़्यादा लंबे रख सकते हैं। इसी तरह से सारे आटे के हमें बनाकर लेने हैं। यहाँ पर मैंने बना लिया है। अब हम कढ़ाई में लेंगे पानी और उसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और फिर इसे ढककर रखेंगे। उबाल आने तक वेट करेंगे। जैसे ही उबलना शुरू हो जाएगा हम इसमें डालेंगे उंद्रवळ। एक साथ सारे हम नहीं डालेंगे, थोड़े-थोड़े करके हम इसमें डालेंगे। जैसे ही पहले डाले हुए ऊपर तैरते हैं वैसे ही हम दूसरे डालेंगे। फिर से वही करेंगे, जैसे ही वो ऊपर आएंगे और तैरते रहेंगे तब हम तीसरी बार उसमें डालेंगे। इसी तरह से हमें तब तक डालना है जब तक सारे ख़त्म ना हो जाए। और फिर उसके बाद इसे मिक्स करते हुए अच्छे से पकाना है। ये सॉफ्ट होने चाहिए, सॉफ्ट होने तक इसे पकाना है। जैसे ये पक जाएंगे फिर उसके बाद हमें इसमें नारियल और गुड़ ऐड करना है। तो यहाँ पर मैंने आधी कटोरी नारियल लिया है और आधी कटोरी गुड़ लिया है जो हमने इसमें डाल दिया है। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है और फिर पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढककर इसे पकाना है। क्योंकि ऑलरेडी हमने इसे सॉफ्ट होने तक पकाया है तो ज़्यादा देर तक पकाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बस पाँच मिनट में आप देख सकते हैं ये बनकर तैयार है। गुड़ भी अच्छे से मिक्स हो गया है इसमें। आप चाहे तो इसे गर्मा-गर्म खा सकते हैं घी डालकर, या फिर ठंडा होने के बाद भी घी और दूध डालकर ये बहुत टेस्टी लगते हैं। तो चलिए ठंडे होने के बाद ये कैसे लगते हैं ये भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, जब ये गर्मा-गर्म थे तब ये थोड़े से पतले लग रहे थे, लेकिन ठंडे होने के बाद ये बिल्कुल गाढ़े बन जाते हैं।
तो उंद्रवल बनकर तैयार है। अब बनाएंगे एक सीक्रेट रेसिपी जो बाप्पा के लिए हमेशा गणेश चतुर्थी के दिन बनती है। आधी कटोरी गुड़ और आधी कटोरी पानी जिसे हमने मिक्स किया है, थोड़ा सा नमक डाला है और फिर उसे भी अच्छे से मिक्स किया है। अब हम इसमें डालेंगे ज़रूरत के हिसाब से गेहूं का आटा और फिर इसका एक सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करेंगे। आधी कटोरी गुड़ और आधी कटोरी पानी के लिए यहाँ पर हमने डेढ़ कटोरी आटा लिया है और जिसका हमने डो बनाकर यहाँ पर लिया है, आप देख सकते हैं। इसे हमें 10 से 15 मिनट के लिए ढककर साइड में रखना है, फिर उसके बाद हम इससे वो सीक्रेट रेसिपी बनाएंगे। तो चलिए 10 से 15 मिनट हो गए हैं, अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और जिस तरह से हमने उंद्रवला बनाने के लिए थोड़ा सा आटा लेकर उसके धागे की तरह जिस तरह से डोरी बनाई थी उसी तरह से बनानी है और फिर उसके बाद उसे इस तरह का शेप देना है। इसे बनाना बहुत आसान है, आप बहुत आसानी से इसे बना सकते हैं। तो चलिए एक बनकर यहाँ पर तैयार है। ये देखिए, आप अपने हिसाब से जितने बनाना चाहें उतने बना सकते हैं। अब एक और शेप है जो मैं यहाँ पे आपको दिखाती हूँ, जो हम बनाते हैं। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से करना है और फिर इसे सेंटर में इस तरह से जॉइंट करना है। ये देखिए, ये भी बन गया। इस शेप के भी आप जितने चाहे बना सकते हैं। एक और शेप है जिसके लिए हमें लंबी रस्सी चाहिए, यानी कि जो आटे की रस्सी हमने बनाई है, जो धागा बनाया है, वो थोड़ा ज़्यादा चाहिए, जिससे हमें इस तरह से बनाना है। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट, ये भी बनकर यहाँ पर तैयार है। ये भी आप जितने चाहे बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे बना लिए हैं। अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए तेल मैंने गरम करने के लिए ऑलरेडी रखा है। तो एक एक करके जितने इस तेल में बैठेंगे उतने हम डालेंगे और फिर मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे। ध्यान रखिए, मिक्स करते हुए आपको इसे फ्राई करना है ताकि सारे जो हमने बनाए हैं उन्हें कलर जो है एक जैसा आए।
पर आप देख सकते हैं इसे फ्राई करने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्टली ये फ्राई हो रहे हैं। इसका कलर भी हल्का सा बदल रहा है और इसे थोड़ा सा हमें ज़्यादा ही फ्राई करना है क्योंकि इसमें कच्चापन नहीं रहना चाहिए। ये गेहूं के आटे से बने हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगते हैं। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट शेप में ये फ्राई होकर तैयार है। इसी तरह से हमें सारे जो हमने अलग-अलग शेप में बनाए हैं सब हमें फ्राई करके लेने हैं। आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए। अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चलिए थाली बनाते हैं। तो सबसे पहले दाल हमने ली है, राइस लिया है और उंद्रवला। ये सीक्रेट है जो आपको कमेंट करके मुझे बताना है कि इसे आपके यहाँ पे क्या कहा जाता है। पापड़ लिया है, भजिया लिए हैं और यहाँ पर सेंगदाना चटनी और मोदक। तो फ्रेंड्स, तैयार है थाली, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। Thanks for watching.